नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. UNLOCK 3 जो कि 1 अगस्त से शुरू होने वाला है, इसको लेकर बड़ी खबर अभी अभी आई है। केंद्र सरकार ने UNLOCK 3 से जुड़ा नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। 31 जुलाई तक आपको बता दें कि अनलॉक 2 जो था वो 1 जुलाई से 31 जुलाई तक चलने वाला था। उसके बाद 1 अगस्त से UNLOCK 3 की शुरुआत होनी थी। उसको लेकर कई बातें सामने आ रही थी, कई अफवाहें आ रही थी, कई अनुमानें हर कोई लगा रहा था कि सिनेमा हॉल, जिम, स्कूल या फिर स्विमिंग पूल, थिएटर, एकेडमिक ये सभी खुलेंगे। लेकिन केंद्र सरकार ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है उसमें कुछ चीज़ों को ही खोलने की अनुमति है और पहले की तरह जो चीज़ें खुली हुई हैं वो तो खुली रहेंगी, लेकिन कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिन्हें फिर जिन्हें इस UNLOCK 3 में लॉकडाउन के बाद पहली बार खोला गया है। कुछ ऐसी चीजें हैं जिस पर पाबंदियां अभी भी जारी रखी गई है, 31 अगस्त तक जारी रहेंगी। सबसे पहले खबर स्कूल और कॉलेज से जुड़ी देते हैं तो स्कूल, कॉलेज और कोचिंग्स 31 अगस्त तक बंद रहेंगे, ये अभी नहीं खुलेंगे। इसके अलावा सिनेमा हॉल, थिएटर, एकेडमिक और भी जितने भी भीड़ इकट्ठा करने वाले ऑडिटोरियम वगैरह थे, ये भी स्विमिंग पूल है, ये सभी बंद करने का ही आदेश है, ये अभी UNLOCK 3 में नहीं खुलेंगे। जो नई चीजें खुली हैं उसमें योगा संस्थान है वो और जिम, स्वास्थ्य से जुड़ी हुई जो जो भी व्यवस्थाएं हैं, जिम है और योगा संस्थान, वो खोलने की अनुमति UNLOCK 3 में दी गई है 5 अगस्त से। 5 अगस्त से योगा संस्थान और जिम पूरे भारत में खोले जा सकते हैं। इसके अलावा रात का जो कर्फ्यू है, रात में जो 9 बजे के बाद जो कर्फ्यू लगा था उसे भी खत्म कर दिया गया है। अब रात में कोई कर्फ्यू नहीं रहेगा। हालांकि एक और जानकारी इससे जुड़ी मैं आपको बता दूं कि राज्य और केंद्र शासित जो प्रदेश हैं उन्हें यह अधिकार अभी भी दिया गया है कि वे अगर चाहें तो सिचुएशन के आधार पर अपने जगह, अपने राज्य में किसी भी चिन्हित प्रदेश के किसी भी क्षेत्र में लॉकडाउन लगा सकते हैं, चाहे तो पूरे राज्य में भी लॉकडाउन लगा सकते हैं, जैसा कि बिहार में अभी फिलहाल की परिस्थितियों के आधार पर लॉकडाउन लगा हुआ है, तो वो राज्यों के आधार पर है। कंटेनमेंट जोन में 31 अगस्त तक किसी प्रकार की कोई छूट नहीं दी गई है। कंटेनमेंट जोन जो है वो 31 अगस्त तक जिस तरह से पहले प्रतिबंधित थे उसी प्रकार से प्रतिबंधित रहेंगे। लेकिन अगर आप अपने कंटेनमेंट जोन, अपने एरिया के कंटेनमेंट जोन के बारे में जानना चाहते हैं, आपको नहीं पता होगा कि आपका क्षेत्र कंटेनमेंट जोन में आता है कि नहीं, तो उसके लिए आप डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की वेबसाइट पर जाकर जानकारी ले सकते हैं आप अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन से कंटेनमेंट जोन बनाए गए हैं। वो भी नहीं तो राज्य या केंद्र शासित जो प्रदेश है उनकी भी वेबसाइट पर यह जानकारियां उपलब्ध है, जैसा कि गृह मंत्रालय ने नोटिफिकेशन जारी कर यह बात बताई है। इसके अलावा अन्य जो बातें हैं आप एक बार नजर डाल लीजिए नोटिफिकेशन पर।
Metro rail, cinema hall, swimming pool, entertainment parks, theatre, bars, auditorium, assembly halls and similar places जो हैं वो सभी बंद रखे गए हैं, अभी नहीं खुलेंगे। Social, political, sports, entertainment, academic, cultural, religious function and other large जो भी चीज़ें हैं जो भीड़ इकट्ठा कर रही हैं वो अभी बंद रहेंगी पूरी तरह से। तो वो अभी भी कोई political, social, entertainment, academic, sports का जो कार्यक्रम है वो फिलहाल भारत में होता नहीं दिखाई दे रहा है। जो अंतर्राष्ट्रीय यात्रा विमान है वो भी वंदे भारत मिशन के तहत जो लिमिटेड, सीमित मात्रा में जो चल रहा है वही चलेगा, उससे ज़्यादा फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय यात्रा विमान को खोला नहीं गया है, जो पहले की तरह चल रहा था वही फिलहाल चलेगा। इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट मूवमेंट जो है वो पूरी तरह से खोला गया है, उसमें किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं रखा गया है। आपको दूसरे राज्यों में जाने के लिए या एक ही राज्य में एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए आपको किसी प्रकार के पास या अप्रूवल की जरूरत नहीं होगी, चाहे आप पैसेंजर हो, प्राइवेट गाड़ी से हो या फिर आप सेवा में लगे गाड़ियां हैं जो सामान ढुलाई का काम करती हैं, समा, सामानों की आवागमन के लिए जो गाड़ियां लगी हैं उन्हें भी किसी भी प्रकार की किसी भी गाड़ी को राज्यों के अंदर एक दूसरे से एक दूसरे राज्यों में भी जाने के लिए किसी प्रकार की पास की जरूरत नहीं होगी केंद्र सरकार के गाइडलाइन के अनुसार। तो इस तरह से जो UNLOCK 3 के जो बड़ी खबर है, जो बड़ी चीजें निकल के आई हैं वो यही है कि स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे, सिनेमा हॉल, थिएटर्स वगैरह जो भी एकेडमिक, स्पोर्ट्स, सोशल जो भी कल्चरल एक्टिविटीज थी वो फिलहाल बंद रहेगी। यात्री जो विमान थे, अंतर्राष्ट्रीय यात्री विमान, उसमें भी जो वंदे भारत मिशन के तहत जो का यात्रा विमान जो चल रहा है वही चलेगा। इसके अलावा फिलहाल किसी प्रकार की यात्रा, अंतर्राष्ट्रीय यात्रा विमान को नहीं खोला गया है। 15 अगस्त को लेकर नोटिफिकेशन में यह बात साफ कही गई है कि आप 15 अगस्त से जुड़े कार्यक्रम कर सकते हैं, लेकिन शर्तें लागू हैं। शर्तें क्या हैं? शर्तें यह है कि आप सोशल डिस्टेंसिंग को अपनाएंगे, भीड़ इकट्ठा ज्यादा ना हो एक जगह पर। इसके अलावा जो सुरक्षा के और मानक तय किए गए हैं, जैसे मास्क पहनना, बाहर जो खुले में थूकना मना है, सुरक्षा के मानकों में जो है यह साफ तौर पर लिखा गया है कि बाहर यत्र तत्र थूकना मना है, क्योंकि इससे वायरस को फैलने में सुविधा मिलती है, सहायता मिलती है, इसलिए आप मास्क का इस्तेमाल करिए, पहला है। दूसरा, सोशल डिस्टेंसिंग अपनाइए, यत्र तत्र ना थूके और बाहर निकलते हैं तो सैनिटाइजर का इस्तेमाल जरूर करें। तो UNLOCK 3 की ये बड़ी खबर है। इसके अलावा जो बिहार की खबर है अनलॉक लॉकडाउन से जुड़ी हुई, वो तो आप जानते हैं कि इकतीस जुलाई तक लॉकडाउन है। फिलहाल लॉकडाउन से जुड़ी अभी तक खबर निकल कर सामने नहीं आई है। जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगा इस पर भी हम आपसे जरूर बात करेंगे, जल्द से जल्द बात करेंगे। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।